और अब एक खास बात आरजी रमजाजर के दर्शकों से निवेदन है ताबर तोड बेबाक वा बेजीज़क खबर देखने वा जानने के लिए आज ही चैनल को सब्सक्राइब करें लाल कलर का बटन सब्सक्राइब बटन है उसे दबाते ही बैल आइकन आजाएगा उसे क्लिक करके All Options सलेक करते हैं जिससे सबसे पहले हमारे दौरा डाले गए वीडियो आपके पास पहुँचेंगे और आप निर्वार तरीके से चैनल के माध्यम से सारे खबर सबसे पहले देख सकते हैं नमस्कार साबित हो रही है करमट संजीवनी करमी सेवा और समरपण से लोगों की जान वच्चाने और उन्हें जल से जल चिकित्स सुविधा मुहया कराने में महतुपून भूमी का आदा कर रहे हैं ऐसा ही एक मामला शनीमार को देखने को बिला जहां 108 की टीम ने गरवती महिला का एंबूलेंस में ही सुरक्षित प्रसो कराया मिली जानकारी के अनुसार ग्राम हर्दी निमासी गरवती महिला मंजीता राजपूत उम्र 27 वर्ष को प्रसो पीड़ा होने पर परिजनों ने जिला स्पताल मुगेली में एड्मिट कराया था किन्तु केस क्रिटिकल होने पर डॉक्टरों ने उन्हें हायर सेंटर याने सिम्स रिफर कर दिया था इसकी सूचना 108 को दी गई, सूचना मिलते ही पाइलेट हितेस पांडे और EMT मोहन साहू बिना देर किये मंजीता राजपूत को एम्बूलेंस में सिफ्ट कर बिलाजपूर के लिए रवाना हुए एम्बूलेंस 25 किलिम्टर तक की दूरी तैही कर पाई थी कि गर्वती महिला को तेज प्रसोपीडा होने लगी और बच्ची का सिर बाहर आने लगा वही महिला को बार-बार जटका आ रहा था इस दोरान दोहरी चुनोती का स्तामना 108 की टीम को करनी पड़ी एम्टी मोहन साहू ने अपनी सुझबूज का परिचा देते हुए सरुप्रथम ERCP के माध्यम से डॉक्टर सचीन को वस्तुई सिती से आउगत कराया और परिचनों की सम्मती उपरांत एम्बूलेंस को सड़ा किनारे सुरक्षित खड़ी कर प्रसो प्रक्रिया तारंब किया गया जोरान पाइलेट हितेश पांडे भी EMT की मदद करते रहे महिला ने स्वस्थ बेटी को जन्म दिया ब्यूरो रिपोर्ट आर जे रमजाजर